अब इस देखना रहे बैस सारे दर्शकान है नमस्ते जब भी में इस्टाग्राम खोल लागरू एक चुल पुला साथ चरहा मेरे सामने आगर है अब इस दो नमस्ते तो थोड़ी सी हमारी कोशिस है सबसे पहले स्वागत आपका और नमस्ते राम राम जी सबको में परसे ठीक हो और जी बहुत बढ़िया तो हां से हुआ बहादर गड़ से क्या मन किया परस टाइम के मैं कोई रील बना हूं मैं इस्टाप ब्याओं टीक्टोक का क्रेज था उस टाइम से स्टार्ट किया था और आज यहां पे हैं बेंजी कितने पड़े लिखे हो तो अपना इस लाइन में आगए अच्छा जैसे स्टार्टिंग में जब आपने टिक्टोक चलाया तो टिक्टोक तो बैन होगा वो तो बंद होगा उसके बाद इंस्टा पे आई हां टिक्टोक बैन होने के बाद में इंस्टा पे आई थी तो बेंजी इंस्टा पे आने के बाद में मतलब एक प्लेटफोर्म वहां कितने मतलब फॉलोवर हो रहे थे टिक्टोक पे टिक्टोक पे मेरे साड़े चार लाग फॉलोवर्स थे और वो बंद हो गया फिर मैं इंस्टा पे आई इंस्ट पे मेरे 10,000 फोलोवर थे जो कि मैं कुछ नहीं करती थी सिर्फ 2-4 मेरी फोटो पड़ी थी उस पे लेकिन जैसे ही मैं टिक टोक से इंस्टा पे गई तो टिक टोक से भी जादा मेरे को फैन फॉलोइंग मिली और बहुत प्यार दिया अब इस चीज पर रिल बनानी है आज इस कोई व्याग आगया मेरा कोई ऐसा नहीं है कि मेरे को बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से वीडियो शूट करना है मैं तो नूर्मल साथ दी से पहले से करना गरी नहीं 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 मेरी बड़ी बेटी चार साल की हो चुकी थी उसके बाद मैंने स्ट्राट कितने दिन होगे अगर वीडियो की बात करें तो चार साल हो गए हैं अगर हरियाना इंडस्टी की बात करें तो दो साल किसने आपको बोला कि मुसकान मेरे को साथ गाना की बहुत फोन मैसीज आते थे लेकिन पता नहीं था कि अशा भी कुछ होता है क्योंकि मैंने तो एक शोक के लिए वीड यह काम करो तूम अच्छा है तुमारी लिए यह काम तो मैंने उनके कहने से काम स्टार्ट किया और मेरा पहला गाना था फसल खराब उस टाइम पे वो एक टिड़ा करके कुछ आई थी बिमारी जिससे की सारी फसल खराब होगी यरियाना में तब वो गाना मैंने नहीं करा था तो आप तो मेरे हिसाब से वैब सीरीज में भी अपने काम के था हां जी मेरी सेफ हाउस वैब सीरीज थी और भाई चारा बेस्ट कून सी रही दोनों का अलग-अलग करेक्टर था सेफ हाउस में ने पागल का रोल किया था जो कि बहुत मुस्किल था क्योंकि नॉर्मल डाय जिससे पब्लिक के रॉंग टे खड़े हो जाएं तो वो चीज उसमें थी तो भई मैंने अपना बैस्ट दिया था और पब्लिक ने बहुत जादा पसंद भी किया था इंस्टा पे जादा मजा हो है या फिलम इंडिस्टीज में जादा मजा हो दोनों एक जैसे हैं इंस्टा पर यह है कि चलते फिरते कहीं भी वीडियो बना दी अपने प्रमोशन आया है चार पांसे सार रुपया आगे घर बैठे ठीक है और जब इन काम करते हैं सोंग की शूटिंग करते हैं मूवी की शूटिंग करते हैं तो वहां पर भी का लग ही मजा आता है अलग फैमिली होत हैं तो कितना सपोर्ट परिवार करे हैं सबसे जजदा कोन करे मेरा माईके से भी से सुष्राल से पूरा सपर्ट है क्योडिया सीह थी तक मैं 2 फ़ता गर से बाहर रही थी मेरे बच्चों को मेरे साथ सोटने मेरे हस्ब sorgen ने संबारा था उसके बाद मैंने भाई शारा की तो उसमें मैं दस दिन घर से बाहर रही थी उस टाइम भी मेरे हजबन ने और में सास ससूर ने बच्छों को समाला तो मुझे कोई कदमी आई मुझे फिले नहीं ओने दिया कि बही घर पे मेरे बच्छे भी बैठे हैं मेरे कौन को जाकर समालना है आज कर तो आफ बि बिजनेस स्टार्ट कर लें कल ने बच्चों की काम आएगा तो कितना हो गया जब आप रोड पे पहले जब आप टिक टॉक पे इस्टाप या फिलम में नहीं थे तो नुर्मली आप बजार में जा सकते थे कौन जाना है वैं लेकिन अब आप मुस्कान या तो हो अभी भी मेर इसे अगर मार्केट जारी हूं तो मैं जैसे भी हूँ जीस भी आलत में हूं लेकितने के तो बहुत लोग मिलते हैं अगर किसी की हमत नहीं होती तो हम मैं खुछ से बोलती हूँ कि आपको अगर फोटो वीडियो करनी है तो आप कर सकते हूँ मैं मना नहीं करनी है नहीं मेरा तो देखो जो मैं हूँ नैचुरल ही हूँ मैं कोई दिखावटी नहीं है मेरा बस एक चीज़ मैं यह अपनी जो मेरी जनता मुझे देख रही है इनको बताना चाहूंगी कि बहुत से लोगों के मैंड में यह है कि मेर अंदर घमंड है तो प्लीज अपने मैंड से वह चीज़ निकाल दो बाकि सब ठ अब तो धमाकेदार माहो लाने वाला है करवा चोथ है उपर से साधिया तो फिर तो जोसिस यही थी कि जब स्टार्ट कर रहे हैं तो क्यों ना ऐसे मोके पर करें जिससे कि बही जाए पुब्लिक के पास कि भी हां मुस्कान ने कोई अपना काम स्टार्ट किया तो वहीं से मुस्कान के साथ एक फोटो एक वीडियो होगी मुस्कान खुद कपड़े दिखाएगी तो इतना अच्या लगेगा तो वो चीज़ मैं लोगों के लिए कर रहे हैं इंक वजह से ही एक एक करके ही मेरे आ सौल अलाग फोलोवर्स हैं एक एक ने मुझे सब्वोर्ट किया तो मैं गाने बनाए और हर्याना इंडस्ट्री में मैंने कदम रखा जो भी कुछ हूँ आप तक बेंजी कौन सक्राइब हैं में किसे महेंगा नहीं जी ऐसा नहीं ऐसा तो कुछ नहीं मेरा तो सब जगे से रोल वली होता है तो प्री में काम किया लेकिन अपट इस्टाग्रामर हो तड़ा ड़ी इस्टाग्रामर से जानता हूँ तो प्री आपका भी को बेस्ट इस्टाग्रामर है किसी महिला को किसी बहन को या किसी लड़के को आप भी फोलो करते हो वाइव माइंड फ्लोइंग काम करता है हमजी बहुत है अगर बात करूँ तो एक डेसी नाम की लड़की है मैं जादा कुछ उसके बारे में नहीं जानती लेकिन जो वीडियो बनाती है वो बहुत ही जादा कमाल की बनाती है लेकिन मेरी जो फैन फोलोइंग है या जो भी इंस्टाबे हैं उनको ये बोलना चाहूंगी कि जो महनत करते हैं ना उन लोगों को भी सपोर्ट करना चाहिए वो लड़की इतना महनत करके वीडियो बनाती है घंटो घंटो उसको में लगता है वो अलग-अलग करेक्टर न किस फैमिली के में में मुझे इतना सपोर्ट किया है आँख बंखर के मिर पर विस्वास किया है यह काम कर सकती है और उनोंने मुझे बोला था कि एक दिन तू बहुत उपर जाएगी अपना बहुत नाम कमाएगी तो उनी की वज़े से मैं आज यहां पर बहुत नाम क्या नाम है बाष्वद्व का तेंकू मेरे साथ ही रहते हैं हर टाइमि अब और मेरे साथ ही नाम मेरे साथ एक साथारा रहते हैं और आख हमें से आप के चैरे बहुत बना रहा है आशक्त की हो रहना कि यह चीज मेरे लिए मत रखो कोई भी मुझे तुख होता है कि मैं सब को मतलब जैसी मैं हूं मैं वैसा ही सबको समझते हूं सबको यह निया कि इतने फोलोवर होगे तो एक कमंड़ आटिटूट बोलना नहीं यह नहीं अभी भी देख लो किसी को कोई मना नहीं है ठीका बाई कोई बात दी इनी की वज़े से मुझे करके ही सोड़ लागता है आप और हम इनकी वज़े से हैं यह नहीं को कुछ नहीं जी और नमस्ते और चुलेशन और तव आर जो आम आपके लिए कथी नो लो टाग अगला सांद रटूब को रहा है आपके विडियो को शेयर करते बाई सारे बायान रामनम जेहिंज एरियाना सक्ते मियों बेचे